हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा आपको पता है कि सीजीएल्स की डेट्स भी आ चुकी हैं, कल से सीजीएल के एग्जाम्स भी है, तो सॉरी मैं थोड़ा सा लेट हो गया strategy video लाने में, ठीक है। तो जिनके एग्जाम्स 14 के बाद है, ठीक है, 15 को होंगे या फिर 17 से होंगे, ठीक है, तो उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है कि जैसे आप मॉक देते हो, आपके Score नहीं बढ़ते हैं तो आप क्या हो जाते हो, डीमोटिवेट हो जाते हो। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप क्या क्या गलती कर रहे हो जिसके कारण आपके स्कोर्स नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप अटेम्प्ट ज़्यादा नहीं कर पा रहे हो, आपका टाइम चला जा रहा है। तो उन सब गलतियों को आप सुधार पाएँ और एग्जाम को क्रैक कर पाएँ, ठीक है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो Score है, दो Score है, जो अंतर है, तो ये मैंने लास्ट ईयर जो दिया था सीजीएल का एग्जाम प्री का, तो उससे पहले किया था। मैंने ज़्यादा Mocks नहीं लगाए थे, 50-100 ऐसे नहीं लगाए थे, मैंने 6 से 7 मॉक लगाए थे और उसी में मैंने अपने Score को इंक्रीज किया था और मेरा प्री भी क्लियर हो गया, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा कि लास्ट मिनट स्ट्रेटेजी हमारी क्या होनी चाहिए ताकि हम Score बूस्ट कर सकें। ओके, तो चलिए बात करते हैं। तो आप लोग करते होगे कि आप सीरियल वाइज, एक तो आप ये मत करो, सीरियल वाइज जो क्वेश्चन सॉल्व करते हो वो मत करो। इसमें क्या होता है कि आप इस क्वेश्चन को करने के चक्कर में आगे कि इजी क्वेश्चन भी छोड़ देते हो। हो सकता है कि ये बहुत टाइम टेकिंग लेंदी क्वेश्चन हो, लेकिन आप सोचते हो कि नहीं मैं सीरियल वाइज करता चला जाऊंगा तो मेरे क्वेश्चन ज़्यादा बनेंगे, तो वो आपकी भूल है, वहीं पे आप गलती कर पा रहे हो, आपके क्वेश्चन अटेम्प्ट कम हो पा रहे हैं। तो आप उस सेक्शन से स्टार्ट करो जो आपका बहुत ही अच्छा हो, ठीक है। किसी का मैथ अच्छा होता है, किसी का जीके अच्छा होता है, किसी की रीजनिंग अच्छी होती है, किसी की इंग्लिश अच्छी होती है। तो मैं अपना बता रहा हूँ कि मैं इंग्लिश से जाता हूँ, ठीक है, इंग्लिश के सेक्शन से जाता हूँ। सबसे पहले इंग्लिश के सेक्शन करता हूँ। तो इसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना, आपको हार्डली 12 मिनट बहुत हो गए इसके लिए, ठीक है। मैं इसको 8 से 10 मिनट में कंप्लीट कर लेता था, ठीक है, मैक्सिमम क्वेश्चन। तो आप जो भी आपका सब्जेक्ट लगे कि मेरा बहुत अच्छे से तैयारी है, आप उसमें जाओ। और आप ये मत करना कि अटको सीरियल वाइज क्वेश्चन करने में, एक बार आप गो थ्रू हो जाओ सारे क्वेश्चन को, ठीक है। आपके हो सकते हैं 2 से 3 मिनट लग जाए, ठीक है, लेकिन ये 2 से 3 मिनट आपके बहुत काम आएंगे जब आप इसको दोगे कि सारे क्वेश्चन जब एक बार देख लोगे, मैथ्स के हो या फिर इंग्लिश के हो या रीजनिंग के हो, आपको ये पता चल जाएगा कि कौन कौन से क्वेश्चन मेरे वन गो में हो जाने वाले हैं, मतलब कि आप देखोगे और आंसर आएंगे, ठीक है। तो आप पहले उन्हें अटेम्प्ट करो। जब आप उन्हें अटेम्प्ट करोगे तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। जब कॉन्फिडेंस आएगा तो जो सवाल आपको नहीं हो रहे होंगे, जो टाइम टेकिंग होंगे, वो भी होने लगेंगे। क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में जाके लोगों का क्या होता है कि लोग थोड़े से डर जाते हैं, ठीक है। उनसे अगर सवाल एक ना बने तो और भी इजी सवाल उनसे नहीं बनने लगते। तो आप इस चीज को फॉलो करना है, एग्जाम में जाके एकदम कूल रिलैक्स रहना, ऐसा सोचना कि घर पे मॉक दे रहे हैं, ठीक है। और मैं बताना चाहूँ कि आप जब स्टार्ट कर रहे हो तो जरूरी नहीं कि आप 60 मिनट में अटेम्प्ट करो, ठीक है। आप कोशिश करो कि 50 से 55 मिनट में आप अपने mock को सबमिट कर दो, ठीक है। ज़्यादा नहीं लो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है एग्जामिनेशन हॉल में जो आपको डिस्ट्रैक्ट करेंगी, तो आप अपने आप को प्रिपेयर कर लो कि 50 से 55 मिनट में मेरे पेपर कंप्लीट हो जाने चाहिए जितने मुझे आते हैं, तो आप अच्छा स्कोर कर पाओगे और एग्जाम को आप क्रैक कर लोगे, ठीक है। क्योंकि होता है एग्जाम में जाओगे तो आपसे साइन करवाने आएगा, अटेंडेंस बनवाने आएगा, तो उन सब चीज़ों में समय जाती है। तो आप 60 मिनट कभी भी mock को मत दो, जब mock लगा रहे हो 50 से 55 मिनट में इसे सबमिट कर दो, ठीक है। और एक और खास बात है जो मैं बताऊं, जैसे मैथ का आप करते हो तो मैथ में कभी भी 1 2 3 ऐसे सीरियल वाइज नहीं करो, ठीक है। आप वन गो कर लो, एक बार पढ़ लो। अगर आपके मैथ में बहुत कम स्कोर कर पा रहे हो, बहुत कम क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहे हो, टाइम मिल रहा है फिर भी आप अटेम्प्ट कम कर रहे हो, तो सबसे पहले आप डीआई के क्वेश्चन देख लो, ठीक है। अब आगे आगे करके डीआई के देख लो। डीआई के अगर 4 क्वेश्चन आ रहे हैं तो इसमें से गारंटीड है कि 3 जो सवाल होंगे बहुत ही ईजी होंगे, जिसको आप देख के आंसर बता दोगे। तो आप इससे इस तरह से करोगे तो आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे आसानी से। आपके 3 क्वेश्चन यहाँ से बन गए। फिर आपको रेशियो वाले देखने हैं, रेशियो का एक क्वेश्चन तो जरूर आता है जो कि बहुत ईजी होता है, एक क्वेश्चन आपके रेशियो के हो गए, ठीक है। और बात कर लो तो टाइम डिस्टेंस से भी आता है, टाइम स्पीड डिस्टेंस से भी आता है, तो उससे भी एक क्वेश्चन तो बहुत ईजी आता है, तो आप इसको पहले कर लो, जिसको देखते ही आपको ऑप्शन से भी आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। और एक आते हैं टाइम एंड वर्क का। टाइम वर्क के 2 क्वेश्चन अगर होंगे तो दोनों बहुत इजी होते हैं, तो आप ये 2 कर लोगे तो देख पा रहे हो 3 1 4 1 5 2 7, 7 क्वेश्चन आपको इजीली हो जाएंगे। कभी कभी नंबर सिस्टम से अगर पूछ दिया एक क्वेश्चन तो वो भी इजी होता है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि 8 क्वेश्चन जो होंगे, ठीक है, 8 क्वेश्चन आपके इजीली हो जाएंगे, जो आपको हार्डली 3 मिनट लगेंगे, ठीक है, 2 से 3 मिनट आपको हार्डली लगेंगे। तो देख पा रहे हो जब आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि अरे मैंने तो 8 क्वेश्चन कर लिए 3 से 4 मिनट में, ठीक है, तो आपके जो आगे के समय बचेंगे उनको भी आप कर लोगे। और मैं एक आपको चीज बता दूं, अगर सर्किल के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, तो इसमें आप ऑप्शन के थ्रू कर सकते हो। अगर टेंजेंट दिया हो, रेडियस दिया हो, कुछ भी पूछ रहा हो, रेडियस पूछ दिया हो या कुछ भी पूछ दिया हो, डिस्टेंस पूछ दिया हो, तो ये सब जो बनते हैं वो बनते हैं आपको ट्रिपलेट पे, ठीक है। और ट्रिपलेट मैंने आपको क्लासेस करवा रखी है ट्रिपलेट की, तो आपके एक क्वेश्चन तो इससे बनते हैं, ट्रिपलेट वाले होते हैं, तो आप इसको ले लो। तो आप बड़ी आसानी से 8 से 9 क्वेश्चन आराम से कर पा रहे हो। अगर पहले आप 10-11 क्वेश्चन सीरियल बाई करके बना रहे होगे, ठीक है, और आपका टाइम भी ज्यादा जा रहा होगा, तो अभी तो आप आसानी से 5 से 6 मिनट में 8 क्वेश्चन जब कर लोगे तो आपके पास पर्याप्त समय होगा। उसके बाद आपको जो भी क्वेश्चन आते होंगे ज्योमेट्री के, जो आपको मेंसुरेशन के, जो भी इजी लगते हैं, अर्थमेटिक्स के, थोड़ा सा दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन को आप कर सकते हो। तो आप 15 से 16 क्वेश्चन कर सकते हो अगर आपका मैथ ज्यादा अच्छा नहीं है तो भी, ठीक है।
और भी चीज़ें मैं बताता हूँ आपको कि आपको करना क्या है। अगर आपके एग्जाम में अभी बहुत डे है, 5 या 4 डेज अगर बचे हैं, तो आप करो क्या, 10 मॉक को सिलेक्ट करो, ठीक है, टॉप 10 मॉक को सिलेक्ट करो। और इसमें करना क्या है, आपको 5 मॉक को डायरेक्ट सबमिट कर देना है। आप इसमें मत रहो चिंतित कि मैंने डायरेक्ट सबमिट कर दिया, इसको सॉल्व नहीं किया। अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपकी तैयारी बहुत कम है, तो 5 मॉक को डायरेक्ट सॉल्व करके उसको 2 बार पढ़ लो, 2 टाइम्स उसको आप क्या कर दो, सारे क्वेश्चंस सॉल्यूशंस सारे पढ़ लो। अगर 2 बार पढ़ लोगे, उसके बाद जो 5 मॉक बचे 10 में से उनको दो, ठीक है। जब उनको आप दोगे रेस्ट 5 को, तो देख पाओगे कि आपको काफी चीजें पहले जो नहीं बन पा रही तो वो भी बन जाएगी। और जब आप 5 मॉक दे रहे हो, ठीक है, तो 500 क्वेश्चन हो गए, इसमें से 50-100 क्वेश्चन तो रिपीट होंगे ही, और 500 क्वेश्चन आपके लिए बहुत होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही होंगे, जो एग्जाम में हो सके तो पूछे। और जब 10 मॉक दोगे तो आपके पास 1000 क्वेश्चन आप देख चुके होंगे, उसमें से 200-300 क्वेश्चन आपके हार्डली रिपीटेड क्वेश्चन होंगे। उस 200-300 में से 5 या 10 क्वेश्चन तो आपको निश्चित सेम टू सेम दिखने को मिल जाएंगे, जैसे करंट अफेयर्स के मिल जाएंगी, स्टैटिक जीके की मिल जाएगी, ठीक है, स्टैटिक जीके की मिल जाएगी, और मैथ्स के भी मिल जाएंगे आपको सेम कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। और हो सकता है तो इंग्लिश के वोकैब भी मिल जाए, ठीक है। तो अगर आपको इंग्लिश के वोकैब में दिक्कत आ रही हो तो हमने अभी तक 24 क्लास कर रखी है, जो कि हार्डली 25 मिनट की होती है। अगर 2x पे भी देखो तो 10 से 12 मिनट आपको लगेंगे। और इसमें सिर्फ वोकैब ही डिस्कस नहीं हो, पीवाई के क्वेश्चंस भी डिस्कस हुए हैं और इंपॉर्टेंट रूल्स भी ग्रामर के, तो आपका इंग्लिश यहाँ से तैयार हो जाएगा। आपको मैं बता दूं कि 2 से 3 मॉक तो पक मॉक के क्वेश्चन, ठीक है, मॉक में आपको क्वेश्चन वोकैब के दिख जाएंगे हमारे क्लास के, ठीक है। तो आप इसको भी प्रेफर कर सकते हो। तो आप इस स्ट्रेटेजी को जो मैंने बताया उसको ट्राई करो और बताना फिर कमेंट में कि आपके मार्क्स इंक्रीज हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे। तो आप हमेशा कोशिश करना कि 50 से 55 मिनट में सबमिट करना है, ठीक है, और सीरियल वाइज नहीं करनी है। आपका जो सब्जेक्ट सबसे अच्छा पहले उसको अटेम्प्ट करना और एक बार सारे क्वेश्चंस को गो थ्रू कर जाना है, उसके बाद आप उसको अटेम्प्ट करो। 1 मिनट आपको लगेंगे, ठीक है, 1 मिनट देना है या जो भी 50 सेकेंड 20 सेकेंड लगे तो एक बार आप दे लो ताकि वो आपको बेनिफिशियल होंगे। और पॉइंट आउट कर लेना कि कौन कौन से सवाल एक वन गो में होने वाले हैं। कभी फंसो मत, लालच में फंसोगे मैथ्स के क्वेश्चन या रीजनिंग के लगेगा कि हो जाएंगे और टाइम टेकिंग होगा जो आपका टाइम किल करेगा। तो जो वन गो में हो रहे हैं उसे करो और जो नहीं हो रहे हैं उसे बाद में करो। जब वन गो में आप सारे पेपर को कर पाओगे तो आप हार्डली देख पाओगे कि 50 क्वेश्चन तो आप कर लोगे, ठीक है। आपके पास फिर भी 15 मिनट या 17 मिनट बचे रहेंगे। जब दोबारा जाओगे तो आपको वो चीजें भी होने लगेंगी जो बची हुई थी, ठीक है।
50 तो मैं मिनिमम बोल रहा हूँ, जो अच्छे से कर पा रहे हैं वो 60-70 कर पाएंगे, ठीक है। और उस 15-17 मिनट में एक बार गो थ्रू होंगे तो दोबारा आप कहाँ पे गलती होता है, कभी कभी आप सही कर लो लेकिन ऑप्शन में गलत टिक हो जाता है, स्लाइड हो जाए माउस का, तो आप उस चीज को भी सुधार लोगे। और जो क्वेश्चन आपको वन गो में नहीं हो रहे थे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा कि मैं 50, 55, 60 क्वेश्चन कर लिया हूँ, तो दोबारा उसको करने में आपको दिक्कत नहीं होगी। आप फिर आप तुक्का के साथ भी जाओगे तो तुक्का भी आपका सही हो जाएगा। तो ऐसे स्ट्रेटेजी अपनाओ, आपके डेफिनेटली प्री क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही। फिर जैसा कि एग्जाम खत्म होता है तो मैं इस पे अगर आप लोग चाहते हो कि एनालिसिस वीडियो भी लाऊं तो वो भी लाऊंगा, ठीक है, लेकिन एग्जाम खत्म होने के बाद। ओके, ठीक है, तब तक के लिए थैंक यू। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्या करना है, आपको लाइक करना है, दोस्तों में शेयर कर दो जिनको भी स्ट्रेटेजी की जरूरत है, जिनके Mocks में कम नंबर आ रहे हैं। ओके, तो जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।